नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं प्राइम tv और मैं कीर्ति मंडुला। वक्त हो चला है नेशनल बुलेटिन का, तो चलिए करते हैं शुरुआत देश और दुनिया की कुछ खास खबरों के साथ। गोवा में राजभवन की ओर से राष्ट्रपति महात्मा गांधी की 150वीं जयंती वर्ष पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जहां गोवा के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने गांधी परिवार पर निशाना साधते हुए कहा कि गांधी जी के राजनीतिक वारिसों ने ही उनके गुणों को भुला दिया है। उनके राजनीतिक वारिसों ने गांधी जी की आत्मा ही मार दी। गृह मंत्री अमित शाह ने आज राज्यसभा में विशेष सुरक्षा समूह विधेयक 2019 को पेश किया। बता दें कि 27 नवंबर 2019 को लोकसभा में एसपीजी संशोधन बिल पारित हो गया था। वहीं दूसरी ओर इस बिल को पेश करने के बाद कांग्रेस सांसदों ने संसद में प्रियंका गांधी वाड्रा की सुरक्षा में हुई चूक का मुद्दा उठाया और जमकर हंगामा किया। नौसेना दिवस से एक दिन पहले navy chief admiral Karambir Singh ने एक प्रेस वार्ता की। प्रेस पत्रकारों से बातचीत को के दौरान उन्होंने कहा कि हिंद महासागर क्षेत्र में चीन की उपस्थिति लगातार बढ़ रही है, लेकिन हम चीन की हर हरकत पर बारीक नजर रखे हुए हैं। चीन ने बताया कि भारतीय नौसेना आतंकी घटनाओं से देश को सुरक्षित रखने के लिए काम कर रही है, हर खतरे का सामना करने के लिए तैयार है। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी सीएजी ने अरविंद केजरीवाल सरकार की तारीफ की है। कैग का कहना है कि सेंट्रल फंडिंग की कमी के बावजूद भी दिल्ली सरकार ने पिछले पांच सालों में रेवेन्यू सरप्लस को मेंटेन किया है। कैग की इस साल की ऑडिट रिपोर्ट में कहा गया है कि बीते साल के मुकाबले टैक्स और नॉन टैक्स रेवेन्यू में क्रमशः चौदह दशमलव सात शून्य प्रतिशत और एक सौ एक दशमलव पांच प्रतिशत की बढ़त हुई है। लोकसभा चुनाव के प्रचार के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झारखंड पहुंचे। यहां उन्होंने यूनिटी में भाजपा प्रत्याशी नीलकंठ सिंह मुंडा और जमशेदपुर में मुख्यमंत्री रघुवर दास के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। बता दें कि दूसरे चरण में झारखंड की 20 विधानसभा सीटों पर 7 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। आपके राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान और केंद्र सरकार पर प्याज घोटाले का आरोप लगाया है। संजय का कहना है कि पासवान ने बत्तीस हजार टन प्याज सड़ने की जानकारी दी है। क्या ये सरकार प्याज सड़ाने के बजाय जनता को नहीं दे सकती थी क्या? फिलहाल संजय ने इस पूरे मामले की जांच की मांग की है। इसी मुद्दे को लेकर संसद परिसर में आपके दो सांसद धरना भी दे रहे हैं। गांधी परिवार की एसपीजी सुरक्षा हटाए जाने के बाद पहली बार कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी के आवास पर सुरक्षा में हुई चूक का मामला सामने आया है। इस मामले में प्रियंका के पति रॉबर्ट वाड्रा ने ट्वीट कर सरकार पर तीखा हमला किया। रॉबर्ट का कहना है कि ये सिर्फ प्रियंका की सुरक्षा के बारे में नहीं, बल्कि पूरे देश में महिलाओं की सुरक्षा के साथ समझौता हो रहा है।
राष्ट्रीय महिला आयोग की चेयरपर्सन रेखा शर्मा ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने से साल 2012 में हुए निर्भया कांड के आरोपियों की दया याचिका को खारिज करने की गुहार लगाई है। रेखा ने कहा है कि युवा लड़कियों और महिलाओं के खिलाफ बढ़ती घटनाओं को ध्यान में रखते हुए ऐसे जघन्य अपराधों के दोषियों को मौत की सजा ही दी जानी चाहिए, क्योंकि वे किसी भी दया के लायक नहीं हैं। बीजेपी संसदीय दल ने संसद परिसर में शीतकालीन सत्र की बैठक की। इस बैठक में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सभी सांसदों को सदन में असंसदीय भाषा का इस्तेमाल न करने की नसीहत दी। साथ ही सदन में सांसदों की उपस्थिति को लेकर भी निर्देश दिए गए। सिंह ने बताया कि सरकार इस सत्र में कई अहम विधेयक पारित करना चाहती है, जिसे देखते हुए सभी सांसदों की हाजिरी जरूरी है। अयोध्या मामले में सुन्नी वक्फ बोर्ड और अन्य मुस्लिम पक्षों का सुप्रीम कोर्ट में नेतृत्व कर रहे वकील राजीव धवन को मामले से हटा दिया गया है। राजीव ने Facebook पोस्ट के जरिए इसकी जानकारी दी। उन्होंने लिखा कि मुझे एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड और जमीयत का प्रतिनिधित्व करने वाले एजाज मकबूल ने खराब तबीयत का हवाला देकर बाबरी मामले से हटा दिया गया है और मैं अब पुनर्विचार याचिका या मामले का हिस्सा नहीं हूँ।